बीबीसी के दर्शकों को हमारा नमस्कार। मैं हूँ सर्वप्रिया और मेरे साथ हैं रेहान फजल और ये हमारी सीरीज़ है पिक्चर अभी बाकी है। इस बारी हम बात करने वाले हैं एक ऐसी फ़िल्म के बारे में जिसके बारे में मैंने हमेशा ये बात सुनी है लोगों से कि उन्होंने उसको दस बार देखा है, पंद्रह बार देखा है, बीस बार देखा है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि जब ये फ़िल्म रिलीज़ हुई थी तो इसे कोई देखने ही नहीं जा रहा था। और अब ये फ़िल्म ऐसी फ़िल्म हो गई है कि आज हम इसके बारे में बात करें, एक यादगार फ़िल्म है और कितने ही लोग हर जनरेशन में इसके दीवाने हैं। तो रेहान, बता देते दर्शकों को ये फ़िल्म है शोले। <laughs> तो ये ये इतनी क्लासिक फ़िल्म क्यों मानी जाती है? क्यों इसे अब एक कल्ट फ़िल्म दर्जा हो गया कि जब सोचे कभी कोई इसको देखने नहीं जा रहा था, लेकिन आज देखिए हर जनरेशन में इसके फैंस हैं।
देखिए, जैसा आपने कहा, जब ये फ़िल्म रिलीज़ हुई थी, मुंबई सेक्टर में रिलीज़ हुई थी, ऑल इंडिया रिलीज़ इसकी नहीं थी और शुरू में बहुत कम लोग इसको देखने गए। लेकिन जैसे जैसे इस फ़िल्म के बारे में लोगों ने सुनना शुरू किया तो लोग बताते हैं ये मिनर्वा थिएटर था मुंबई में। मिनर्वा से ताड़देव ब्रिज तक पूरी लोगों की कतार लगी रहती थी टिकट लेने के लिए। और मिनर्वा के पास जो एक बस स्टॉप था उसका नाम ही रख दिया गया शोले बस स्टॉप, यानी वहाँ पर लोग उतरते थे। मिनर्वा के मैनेजर होते थे सुशील मेहरा, वो इतने बिजी होते थे सुबह आठ बजे से शाम आठ बजे तक कि उनको समय नहीं मिलता था अपने घर जाने का, तो उन्होंने अपने पूरे परिवार को हॉल ही में बुला लिया। वहाँ पे दो कमरे थे और उसी में पूरा परिवार रहने लगा। और बहुत दिलचस्प बात, अनुपमा चोपड़ा हैं, बहुत मशहूर फिल्म क्रिटिक हैं और उन्होंने एक किताब लिखी है Sholay making of a classic, और उसमें बड़ा अच्छा वर्णन है कि पंजाब से कैनॉट प्लेस आप गई होंगी दिल्ली में, वहाँ पे प्लाजा सिनेमा हॉल है, वहाँ से एक स्पेशल शोले स्पेशल बस चला करती थी, उस पर लिखा रहता था हाँ। शोले स्पेशल, और वहाँ से लोग बैठकर यहाँ दिल्ली में वो देखने आते थे। और ये इसका टिकट बालकनी का उस ज़माने में पंद्रह रुपए का होता था और ये ब्लैक में दो सौ रुपये में बिकता था। और कहानी ये मशहूर है कि एक बार मुंबई में बहुत ज़बरदस्त बारिश हुई और इतनी बारिश हुई कि मिनर्वा में पूरा पानी भर गया नीचे लॉबी में, तो लोग अपने जूते हाथ में लेकर और पतलून ऊपर चढ़ाकर छप छप करते हुए ये फिल्म देखने पहुंचते थे। ये नहीं कि मौसम ख़राब है तो नहीं देखने जा रहे हैं। और एक और कहानी मशहूर है कि यहाँ दिल्ली में प्लाजा सिनेमा हॉल में एक व्यक्ति इसके, इस पिक्चर के फ़िल्म ब्लैक किया करता था, यानी डेढ़ सौ रुपये में वो फ़िल्म देखता था। और उसके बारे में किस्सा मशहूर है कि करीब एक या दो साल उसने टिकट ब्लैक किए और सीलमपुर एक जगह है दिल्ली में, वहाँ उसने दो कमरे का घर बनवा लिया उसी पैसे से। तो आप समझ सकते हैं कि कितना, कितनी लोकप्रिय रही होगी।
बाप
पूरे पाँच साल चली मिनर्वा हॉल में 240 हफ्ते, और 240वें हफ्ते में भी आ, वो पूरी फुल हाउस थी।
हम्म। हम्म।
और कई जो इस छोटे छोटे एक्टर थे, सूरमा भोपाली को याद करिए, सांबा, कालिया, जेलर, ये सब अमर हो गए, ये, ये मतलब बहुत ही मामूली रोल करके।
बिल्कुल।
और शेखर कपूर बहुत मशहूर डायरेक्टर हुए हैं, उन्होंने तो एक बड़ी मज़ेदार टिप्पणी की कि भारतीय फिल्म इतिहास को दो हिस्सों में बांटा जा सकता है, शोले बीसी, शोले एडी।
वाओ।
<laughs> यानी शोले से पहले का इतिहास और शोले के बाद का इतिहास।
बिल्कुल।
तो ये एक सबक था कि किस तरह एक फॉर्मूला फिल्म को एक क्लासिक फिल्म बनाया जा सकता है। पीयूष पांडे बहुत बड़े, जिसे कहते हैं विज्ञापन की दुनिया के बहुत बड़े शख्स हैं, उनका मानना है कि ये शायद अब तक की सबसे अच्छी फिल्म है जो भारत में बनी है।
वैसे मैं भी एक कहानी बता सकती हूँ आपके उसे ना, क्योंकि देखिए जब मैं पैदा, जब ये फिल्म आई थी तब तक तो मैं पैदा भी नहीं हुई थी, लेकिन इसकी दीवानगी मैंने बहुत देखी है, क्योंकि आ, ये शायद ये पहली फिल्म है जब मुझे पता चला इस बारे में कि आ, फिल्मों के बारे में कोई, मतलब फिल्मों के बारे में दीवाना हुआ जा सकता है, क्योंकि फिल्म जब टीवी पर आई और ये शायद पहली बार टीवी पर उस टाइम आ रही थी, तो मेरा पूरा खानदान, मतलब मेरे दादा, मेरे पापा, मेरे चाचा जो कि बहुत बड़े फैन थे इस फिल्म के, और मेरे चाची, मम्मी, सब सब लोग इकट्ठे होकर वो हाँ सब समय से आ गए अपने घर पे और सबने मिलकर बैठकर इस फिल्म को देखा।
इसको देख रहे थे।
और घर में हमारे ऐसा माहौल था कि जैसे सच में को हम त्योहार मना रहे हैं सब मिलके कि आज Sholay Film आ रही है और हम सब लोग इकट्ठे देख रहे हैं। और शायद उससे पहले कभी उन लोगों ने कोई, मैंने उन्हें देखा भी नहीं था कोई फिल्म इकट्ठे देखते हुए, तो तब से शायद वो मुझे पता चला कि फिल्मों के बारे में ऐसे दीवाना हुआ जा सकता है। और इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि शायद इसकी जो स्टार कास्ट थी वो ऐसी थी कि उसमें अमिताभ बच्चन है, Dharmendra हैं और लोग उनके अपने अपने फैंस हैं, राइट।
हम्म, हम्म। बिल्कुल
तो लेकिन इसके स्टार कास्ट के अलावा इसके जो डायलॉग्स भी हैं वो आज तक भी लोग उसके बारे में बात करते हैं, वो कहीं कहीं निकल आते हैं लोगों के।
बिल्कुल बिल्कुल साहब, डायलॉग क्या डायलॉग थे।
इवन कॉमेडीज, कॉमेडी शोज में बहुत यूज होते हैं।
जी जी जी, लोगों ने इस फिल्म को, आपने तो 10, 15, 20 बार कहा, लोगों ने इसको 60, 70, 80 बार देखा। ऐसे भी नहीं साहब, हमने <laughs> इतनी बार तो नहीं, लेकिन हाँ 3-4 बार ज़रूर देखी है फिल्म।
आपने कितनी बार देखी है?
और फिल्म के बारीक से बारीक पक्ष को लोगों ने याद रखा। उसमें एक हथियार डीलर होता है जो कि शायद 30 सेकंड के लिए स्क्रीन पर आता है, उसका नाम लोगों को याद था। और गब्बर सिंह के बाप का नाम, यानी बिल्कुल शायद अदालत में एक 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 सेंटेंस है, गब्बर सिंह वल्द हरि सिंह, लोगों को वो भी याद है।
हम्म। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो डायलॉग तो आप छोड़ दीजिए, लोगों को इफेक्ट तक याद है, उसके जो इफेक्ट की लोग नकल करते हैं, जो पीछे डायग्राम।
बिल्कुल, हम्म।
और ऑटो रिक्शा में कई जगह आप देख सकते हैं धन्नो नाम लिखा रहता है, फाइव स्टार होटल्स में बार्स में गब्बर ड्रिंक्स मशहूर हो गए थे।
हम्म।
डायलॉग कॉलेज में जो रोमांस, जो लड़के लड़कियों के बीच जो थोड़ा किसी को बैठे देखा तो एकदम से फिक्रा पीछे से आता है, <laughs> बहुत याराना लगता है। तो भाई ये सब इसी फिल्म का असर था। और इसको
तो सोचिए मैकमोहन का सिर्फ एक डायलॉग पूरे पचास हजार, इवन वो सिर्फ एक डायलॉग भी कितना मशहूर है और मैकमोहन भी उस वजह से कितने मशहूर हो गए।
जी जी। बिल्कुल।
सांबा का किरदार।
देखिए जावेद ने इसको कागज़ पर उतारा था, हालांकि सलीम जावेद ने लिखा था, लेकिन कागज़ पर लिखते थे जावेद, उर्दू में लिखते थे, हिंदी उनको नहीं आती थी। और खलिश उनके एक असिस्टेंट होते थे, वो उसका हिंदी अनुवाद करते थे। फिर एक अमरजीत उनके एक दूसरे असिस्टेंट होते थे, वो उसका अंग्रेज़ी में सारांश लिखते थे। और लैंग्वेज अवधि, खड़ी बोली मिक्स अवधि थी उसकी।
हम्म, जी।
और उसमें बहुत ही जिसे कहते हैं रूखे शब्द गब्बर सिंह इस्तेमाल करते हैं। और उसमें एक सीन है, जैसा अभी आपने जिक्र किया कि कितना इनाम है, पचास हज़ार का इनाम। तो सलीम जावेद चाहते थे कि गब्बर सिंह उसे अपने मुंह से ना कहें, वो इतने आ, मतलब उनमें इतना एरोगेंस है कि वो अपने मुंह से कैसे कहें कि आ, आ, मेरे ऊपर पचास हज़ार का।
हाँ, कि मेरे ऊपर पचास हजार का इनाम है।
तो वो डायलॉग है कि सरकार कितना इनाम रखे है हम हम पर, तो वो जवाब देते हैं पचास हज़ार, तो वो कहते हैं पूरे पचास हज़ार।
हम पर, हम पर, हाँ।
तो इस तरह से लोगों को बताया गया गब्बर सिंह के बारे में।
हम्म।
और सबसे दिलचस्प बात यह कि गब्बर सिंह का रोल इतना स्ट्रांग था कि अमिताभ बच्चन ये रोल करना चाहते थे।
हम्म।
उनको जब ये सुनाया गया तो उन्होंने कहा कि मुझे ये, ये रोल दे दो।
ओह।
इवन Dharmendra जो थे वो ठाकुर साहब का रोल करना चाहते थे, जो संजीव कुमार को मिला, वो इतने ज़्यादा प्रभावित हुए।
हम्म, हम्म,
और सलीम जावेद ने एक तरह से डाकुओं की पूरी इमेज बदल कर रख दी। जो पहले के डाकू होते थे वो माँ भवानी की पूजा करते थे, पगड़ी बांधते थे, धोती पहनते थे, चार इंच का उनको टीका रहता था। तो उन्होंने मिलिट्री फटीग पहनाया अपने हीरो को, अरे अपने विलेन को, अमजद खान उसमें मिलिट्री, और इवन Dharmendra और अमिताभ बच्चन वो भी गंदी जीन्स पहनकर सामने आए इस फिल्म में।
हाँ, बिल्कुल, हाँ। जी, तो आप जैसे कहा कि अ, अमिताभ बच्चन भी इस रोल को करना चाहते थे, अ, जो अमजद खान को मिला जो रोल, तो एक्चुअली क्या अमजद खान भी खुद उनका रमेश सिप्पी की पहली पसंद थे इस रोल के लिए या डैनी डेंजोंगपा इसके लिए पहली पसंद थे?
नहीं, इस फ़िल्म में वो डैनी डेंजोंगपा को लेना चाहते थे, हम्म। पहली पसंद यही थी, लेकिन सलीम जावेद इससे खुश नहीं थे इस पूरे प्रस्ताव से। और हुआ ये कि डैनी डेंजोंगपा ने फिरोज़ खां की एक फ़िल्म थी धर्मात्मा, वो फ्रांसिस फोर्ड कपोला की गॉडफादर है, उसके ऊपर बनी थी, तो वो उन्होंने साइन कर ली और वो दोनों फिल्में करना चाहते थे।
हम्म। जी।
डैनी चाहते थे कि ये भी करें और वो भी करें, तो उन्होंने अपने जो उनके मैनेजर होते थे, जो सेक्रेटरी होते थे, उनको लगाया इस मुहिम में कि भाई कुछ इसका समाधान निकालो।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो उनके सेक्रेटरी ने फिरोज़ खान से संपर्क किया और उनसे अनुरोध किया कि भाई आप अपनी शूटिंग को थोड़ा सा डिफ़र कर दें, लेकिन फिरोज़ खान ने इनकार कर दिया, बोले नहीं इतना सब इंतज़ाम हो चुका है, वो नहीं हो सकता। बल्कि वो नाराज़ हो गए इनसे, डैनी से, कि भाई ये आप क्या कर रहे हैं, मैंने इतना व्यवस्था की। तो फिर मजबूरन इनको ना कहना पड़ा। डैनी ने रमेश सिप्पी को मना कर दिया कि साहब मैं धर्मात्मा मेरे लिए ज़्यादा बड़ी फिल्म है, मैं उसको करना चाहूँगा।
हम्म।
और अमजद खां का कोई ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं था, कोई आ, ब, कोई बड़ी फिल्म उन्होंने की नहीं थी, आ, और लेकिन थिएटर में बहुत मशहूर थे।
हाँ, एग्जैक्टली। हम्म।
आ, तो सलीम जावेद ने इनको रेकमेंड किया कि इनको आप लीजिए। तो इनसे कहा गया कि आप दाढ़ी बढ़ा के आए और अपने दांत को काले रंग से रंगे उसके कुछ हिस्सों को, और वो ऐसा करके आए और आगे की चीज़ इतिहास है।
हम्म। हम्म हम्म। तो बोले इतिहास है। मैं सच में अमजद खान को जब भी याद किया जाएगा तो इस रोल के लिए तो हमेशा याद किया जाएगा, और इवन शोले को याद किया जाएगा तो बेशक गब्बर सिंह के रोल के लिए हमेशा याद किया जाएगा। लेकिन ये जो कहानी है जो शोले हमने ली, ये क्या कोई असली कहानी है, ओरिजिनल स्क्रीन प्ले है या ये कहीं से अडॉप्ट की गई है?
देखिए, चार लाइन का फिल्म कंसेप्ट लिखा था सलीम जावेद ने, और रमेश सिप्पी ने उनसे कहा कि इसको तीन घंटे की फिल्म का एक स्क्रिप्ट में इसको डेवलप करें, चार लाइन के कंसेप्ट को।
हम्म।
कई अंग्रेजी फिल्मों से प्रभावित है ये फिल्म। हॉलीवुड की फिल्म है बुच कैसिडी, ये एक बहुत मशहूर फिल्म है। द मैग्निफिसेंट सेवन ये एक फिल्म है। अकीरा कुरोसावा जापान के बहुत मशहूर डायरेक्टर हैं, उनकी सेवन समुराई एक फिल्म आई थी, बहुत मशहूर हुई थी। तो ये इन सबसे प्रभावित है। और आपको जानकर बहुत मज़ा आएगा कि वास्तव में रियल ज़िंदगी में गब्बर सिंह नाम का एक डाकू था ग्वालियर के इलाके में, और सलीम के जो फादर थे वो पुलिस में डीआईजी थे, तो वो किस्से सुनाया करते थे इनके ये गब्बर सिंह के।
हाँ।
और गब्बर सिंह की खासियत ये थी कि पुलिस वालों से उसे इतनी नफरत थी कि वो पुलिस वालों के नाक और कान काट लिया करता था जब भी वो मिलता था।
हम्म।
और एक बार मतलब खाकी कपड़े से उसको इतनी नफरत थी गब्बर सिंह को कि उसने एक बार एक पोस्टमैन को पकड़ लिया और वो सफाई देता रह गया कि मैं पुलिस वाला नहीं हूँ, लेकिन चूंकि वो खाकी कपड़े पहने हुए था तो उसने उसके साथ भी वही बर्ताव किया।
ओ
और सूरमा भोपाली जो कैरेक्टर है ये वास्तविक कैरेक्टर है जिसको जावेद अख्तर जानते थे, भोपाल में ये रहा करते थे। वीरू और जय ये जो दो नाम हैं ये सलीम के रियल दोस्त थे जो उनके कॉलेज में उनके साथ पढ़ा करते थे।
अच्छा।
कहानी उन पर नहीं लेकिन नाम उनके ऊपर है। और वो जो अगर आप वो सीन याद करें जो सिक्के उछालने वाला सीन है जिसमें दोनों तरफ सिक्के रहते हैं, ये गार्डन ऑफ द इविल एक फिल्म आई थी, उससे ये ये लिया गया है।
हाँ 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 हाँ। लिया गया था।
तो हम ये नहीं कहेंगे कि ये एग्जैक्ट कॉपी है इन सारी फिल्मों की जिनके हमने नाम लिए, लेकिन सलीम जावेद इम्प्रोवाइजेशन उनका गजब का था। उनको कहीं से आइडिया मिल जाए उसको वो इम्प्रोवाइज करते थे और वो रियल से ज़्यादा अच्छा दिखाई देता था।
हम्म हम्म।
ये उनकी खासियत थी।
उसके इसके जो जितने भी किरदार हैं और जितने भी एक्टर्स हैं उनके बारे में थोड़ा बात करते हैं कि कैसे कैसे इनको चूज़ किया। जैसे आपने बताया कि अ, सलीम जावेद ने भी कुछ कुछ रेकमेंड किया इनको उनको, ये मतलब लेकिन हर एक किरदार, बसंती ले लीजिए आप, जय वीरू, आप अम, गब्बर सिंह, ठाकुर, ठाकुर के नौकर, <laughs> सब लोग, आ, इन, इनके बारे में बात करते हैं।
जी जी जी। देखिए ये जो फ़िल्म थी इसमें सर्टेनिटी जिसे कहते हैं कि शुरू में ही जो तय हो गया था वो थे Dharmendra और हेमा मालिनी, क्योंकि सीता और गीता में काम कर चुके थे रमेश सिप्पी के साथ और वो बहुत खुश थे और उन्होंने रिपीट किया इन दोनों को।
हम्म।
इनके बारे में कोई दो राय नहीं थी कि ये तो होंगे ही होंगे, लेकिन हेमा मालिनी बहुत कीन नहीं थी इस फिल्म को करने के लिए। कुल साढ़े पाँच सीन्स में वो आती हैं और जिस तरह का उनका स्टेटस था उन्हें लगा कि बहुत छोटा रोल है उनके लिए, तो उन्होंने विरोध भी किया। लेकिन रमेश सिप्पी ने उन्होंने कहा कि भाई ये फिल्म गब्बर और ठाकुर की फिल्म है, लेकिन तुम्हारा रोल इंटरेस्टिंग है, तो वो राज़ी हो गई। और जो दूसरा रोल था जो जय के दोस्त का रोल था जो अमिताभ बच्चन को मिला, इसके लिए जो डिस्ट्रीब्यूटर्स थे, जो वितरक थे, उनकी सलाह थी कि भाई शत्रुघ्न सिन्हा को लिया जाए इस रोल के लिए।
हम्म।
लेकिन सलीम जावेद अमिताभ बच्चन को चाहते थे। वो रास्ते का पत्थर उनकी बड़ी फ्लॉप फिल्म है अमिताभ बच्चन की, उन्होंने तीन बार उस फिल्म को देखा था और उन्हें पूरा विश्वास था कि अमिताभ न्याय करेंगे इस रोल के साथ।
हम्म।
और देखिए विडंबना देखिए कि अमिताभ बच्चन जिनको उनकी आवाज़ के लिए जाना जाता है, ऑल इंडिया रेडियो उनको रिजेक्ट कर चुका था उनकी आवाज़ के लिए कि था भी इनकी आवाज़ लायक नहीं है कि उसको ब्रॉडकास्ट किया जाए।
जी। हम्म हम्म।
और ये भी एक आयरनी है कि इतनी बड़ी आवाज़ के मालिक अमिताभ बच्चन को रेशमा और शेरा में गूँगे का रोल दिया गया था, यानी आवाज़ का कोई वो ही नहीं। तो रमेश सिप्पी भी अमिताभ बच्चन की कई फिल्में देख चुके थे, बॉम्बे टू गोवा, आनंद में उन्होंने देखा था हिस्ट्रियोनिक्स उनके, तो उन्होंने आ, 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 उनको और Dharmendra से अमिताभ बच्चन ने कहा कि भाई मेरी सिफारिश कर दो, Dharmendra ने अमिताभ बच्चन का नाम लिया। तो इस तरह से अमिताभ क्लिंच हुए उस रोल के लिए। और जो ठाकुर का रोल था उसके लिए पहले प्राण को सोचा गया था, प्राण से वो रोल करवाया जाए, लेकिन बाद में संजीव कुमार पर सहमति बनी।
हम्म हम्म।
जो जया भादुड़ी का रोल था, विडो का रोल था, और वो भी बहुत छोटा था, इवन हेमा मालिनी से छोटा छोटा रोल था।
भी छोटा था बिल्कुल। हम्म।
और जया भादुड़ी बहुत कीन नहीं थी इस रोल को करने के लिए, लेकिन उस ज़माने में उनका अमिताभ बच्चन से इश्क चल रहा था, तो अमिताभ बच्चन ने कहा कि भाई इसी बहाने हमारी तुमसे मुलाकात होगी, तो उन्होंने परसुएट किया जया भादुड़ी को इस रोल को करने के लिए। तो इस तरह से लोगों का चुनाव हुआ। और जहाँ तक विलेन की बात है, विलेन में जब डैनी ने मना कर दिया तो उस ज़माने के जो विलेन थे, रंजीत थे, प्रेम चोपड़ा थे, इनके बारे में सोचा गया, लेकिन कहा गया कि ये शायद रोल में फिट नहीं बैठेंगे।
हम्म।
इवन प्रेमनाथ के बारे में उन्होंने सोचा, तो उन्होंने कहा कि प्रेमनाथ इतने तंदुरुस्त हैं और वो बड़े कुख्यात हो चुके थे, बड़े मूडी आदमी हैं, तो इस तरह से प्रेमनाथ को ड्रॉप किया गया।
हम्म।
और फाइनली फिर <laughs> सहमति बनी अमजद खां पे, और फिर अमजद खां ने, आप सभी जानते हैं कि उन्होंने किस तरह की एक्टिंग की।
हम्म। रेहान सर को भी ज़्यादा वैसे बात करने की ज़्यादा आदत तो है नहीं, लेकिन वो बात कर रहे हैं। <laughs> अच्छा, तो रेहान फ़िल्म की शूटिंग कहाँ हुई?
देखिए फ़िल्म रमेश, जी जी जी, नहीं नहीं नहीं, रमेश सिप्पी को चंबल के बीहड़ नहीं पसंद थे, वो नहीं चाहते थे कि चंबल के बीहड़ दिखाए जाएं।
फ़िल्म नहीं, जगह का नाम था रामगढ़, है ना? कोई रामगढ़ जैसी कोई जगह भी है कि नहीं? हम्म।
और वो एक तरह की उनके जो दिमाग में जो सीन था, इस तरह की टोपोग्राफी थी कि ठाकुर के घर से पूरा गांव साफ दिखाई देना चाहिए था। तो उन्होंने, उनके एक आर्ट डायरेक्टर थे राम याडेकर, उन्होंने उनको जिम्मेदारी दी कि भाई आप जगह ढूंढ के लाइए। तो वो कार से निकले और दक्षिण में उन्होंने पूरा कार से जाते थे, कार रोकते थे और तमाम देखते थे। और फिर एक रामनगर नाम की एक जगह उन्होंने चूज़ की जो कि बेंगलोर से एक घंटे की दूरी पर थी कर्नाटक में।
कर्नाटक में, हाँ।
और ये पहली डाकुओं की फ़िल्म थी जो दक्षिण में शूट हुई।
हाँ, हाँ।
ये पहला वो था। और जो जितने भी स्टार्स थे उस ज़माने में अशोका होटल होता था बेंगलोर में, वहाँ उनको ठहराया गया और सबको एक एक स्वीट और एक एक कार दी गई इस्तेमाल करने के लिए। रमेश और उनके सिनेमेटोग्राफर थे दिवेचा, वो सबसे पहले उठते थे और साढ़े छः बजे चले जाते थे शूटिंग के लिए। 150 लोग रोज़ आते जाते थे बेंगलोर से शूटिंग पे, और वहाँ जहाँ पे शूटिंग होती थी 200 लोगों का खाना तैयार किया जाता था। तो ये इस तरह से शूट किया गया इस फिल्म को।
हम्म। वाह, मतलब ये ये वाला एक ऐसी चीज़ है जो मुझे भी कभी नहीं पता था कि रामनगरम कर्नाटक में कहीं इस जगह को शूट किया गया। एकदम बड़ा अच्छा ट्रिविया है। आ, मैं मुझे ये भी जानना है कि ये इतनी अब तो देखिए यादगार फ़िल्म है, इतना प्यार आज तक मिलता है इस फ़िल्म को, कुछ इनाम भी मिला कि नहीं मिला, फ़िल्म फेयर मिला कि नहीं मिला?
देखिए, फ़िल्म फेयर सिर्फ एक, मतलब ये भी बहुत बढ़िया, मुगल आजम को भी सिर्फ एक ही अवार्ड मिला था पिछले हफ्ते हम लोगों ने बात की, इसको सिर्फ एडिटिंग के लिए पुरस्कार मिला।
हाँ।
उस उस साल सारे पुरस्कार, ज़्यादातर पुरस्कार फिल्म दीवार को मिले, लेकिन जनता ने जो पुरस्कार दिया उसको कैसे आप भूल सकते हैं।
Dharmendra को नहीं मिला?
पाँच साल जैसा कि हमने कहा मिनर्वा में चली, और उतारी भी इसलिए क्योंकि रमेश सिप्पी की अगली फिल्म तैयार थी, शान, शान रिलीज होने वाली थी, तो उन्होंने कहा शान को कहाँ लगाएं, तब उनको उतारा गया।
<laughs> अच्छा, हाँ। हाँ, हाँ।
और उस ज़माने में 35 करोड़ रुपए इस फिल्म ने कमाए थे फर्स्ट गो में। दूसरे नंबर पर जो फिल्म थी जिसको सबसे ज़्यादा पैसे जिसने कमाए थे वो जय संतोषी माँ थी, उसको 6 करोड़ रुपए उसने कमाए थे उसमें। और ये रिकॉर्ड 19 साल तक नहीं तोड़ा जा सका। उन्नीस सौ चौरानवे में हम आपके हैं कौन ये फिल्म रिलीज हुई, उसने शोले का रिकॉर्ड तोड़ा था। और लोग कहते हैं कि शोले को पूरी दुनिया में इतने लोगों ने देखा है जितनी भारत की जनसंख्या है, यानी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं 130 करोड़ लोग अब तक शोले फिल्म पूरी दुनिया में देख चुके हैं। और इसके हर छोटे से छोटा कलाकार विजू खोटे जिन्होंने कालिया का रोल किया, तो उसके बाद से उनका नाम ही कालिया पड़ गया।
जी।
<laughs> और बल्कि उनके लड़के बहुत नाराज़ होते थे जब सड़क पे लोग <laughs> उनको कालिया कह के पुकारते थे, तो उनका जस्टिफिकेशन होता था कि भाई इसी से हमारी रोज़ी रोटी चलती है, तुम्हें बुरा नहीं मानना चाहिए इसके लिए।
हाँ।
उसी तरह मैकमोहन, जब लोग उनसे ऑटोग्राफ लेते थे और वो साइन करते थे मैकमोहन, तो लोगों, लोग उनकी तरफ देखते थे कि ये मैकमोहन क्यों साइन कर रहे हैं। उनको लगता था कि इनको सांबा इनका नाम है, इनको सांबा के नाम से आ, साइन करना चाहिए। और वो मैकमोहन एक किस्सा भी सुनाते थे कि वो न्यूयॉर्क में एक बार गए तो वहाँ का जो इमिग्रेशन ऑफिसर था उसने उनको बगैर सवाल पूछे जाने दिया, क्योंकि उसने शोले देख रखी थी और वो पहचानते थे कि सांबा कौन है।
हम्म, हम्म। वाह।
तो इस फ़िल्म ने डायमंड जुबली बनाई जब तो रमेश सिप्पी ने अपने सिनेमेटोग्राफर जो थे द्वारका दिवेचा, उनको एक फिएट कार भेंट की।
हम्म हम्म हम्म।
और इसके अलावा जो फ़िल्म के जो बड़े स्टार्स थे उन सबको सोने का ब्रेसलेट, उसमें एक हीरा जड़ा हुआ, ये दिया गया फ़िल्म के डायमंड जुबली के मौके पर।
वाह। पर फ़िल्म फेयर नॉट फेयर मतलब आपको Dharmendra साहब को ज़रूर देना चाहिए था। सॉरी मैं इसका खुलासा कर देती हूँ कि मैं उनकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ Dharmendra साहब की। उनको तो मिलना चाहिए था वीरू के किरदार के लिए। नहीं देखिए। खैर लेकिन उनको कितना प्यार दिया हम भी हम जैसे हमारी जनरेशन के लोग भी उन्हें आज से कितना प्यार करते हैं। तो अब ये बातचीत हमें फिर से रोकनी पड़ेगी। मैं तो खुद एक बहुत बड़ी फ़ैन हूँ शोले की और इसके किरदारों की और जैसा मैंने बताया Dharmendra साहब की। आप भी हमें कमेंट में बताइएगा आपको आपकी भी कोई ऐसी स्टोरी है जैसी मैंने अपनी स्टोरी बताई कि कितना कैसे यादगार एक पल था हमारे जब हम लोगों ने शोले टीवी पे पहली बार ही देखी थी। अगर आपकी भी ऐसी कहानी है तो ज़रूर बताइए, आपको कौन पसंद है उसके बारे में बताइए, लेकिन हमें बातचीत आज अभी बंद करनी पड़ेगी। फिर अगले एपिसोड में फिर एक और कोई यादगार फ़िल्म लेकर आएँगे। मैं और रेहान सर आपके लिए अभी के लिए विदा।
नमस्कार।